तो कहानी की शुर्वात 1998 से होती है जहां हम सिमेधी नाम के एक आदमी को देखते हैं जो अपनी बेटी रहायू के साथ रहता है और वो अपनी बेटी को सुगा की नमाज के लिए जगाता है जब रहायू नमाज पढ़ रही होती है तो उसे कुछ आदमी की आवाज सुनाई जब वो बाहर जाती है तो दो आदमी उसके पिता को बुरी तरह मार रहे थे रहायू अपने पिता को बचाने की कोशिश करती है और इसी बीच वो एक आदमी का कान काट देती है लेकिन दूसरा आदमी सिमेधी का कला काट कर उसका सर उनके घर के केट पर लगा देता है उस और लड़के को देखते है जिसका नाम रत्मान था और वो रहायू को दुकान पर डिलिवरी देने आता है और वो रहायू को पसंद भी करता है लेकिन तब ही एक लड़की जो की है रीरी जिसकी दुकान रहायू के बॉस की दुकान के जस्ट बगल में है वो रत्मान से कहती है कि वो रहायू से दूर रहे वरना वो उस पर काला जादू कर देगी घर वापसाने पर रहायू सेंतोथ और अपनी मा की बाते सुनती है सेंतोथ रहायू की मा के अंकल है क्योंकि रहायू की पिता शमन थे अब जब रहायू बगल के घर में रह रहायू के घर फल देने जाती है तो उसे वहाँ साप की छड़ी मिलती है जो सुर्वो को सिमेधी ने रखवाली के लिए दी थी सुर्वों से पता लगता है कि वो एक पवित्र छड़ी है रहायू अपने सौतेले दादाजी यानि सेंतोत को इसलिए पसंद नहीं करती थी क्योंकि उन्होंने रहायू के घर को बेचने की बात कही थी और अगर ऐसा हुआ तो उसे अपने बच्पन के घर में वापस जाकर रहना पड़ेगा और अब वो घर प्रेयर रूम बन चुका था जहां लोग नमाज पढ़ने चाते थे वही एक आदमी नमाज पढ़ रहा था जब कोई बार बार उसके कंदे पर हाथ रखता है वो आदमी थोड़ा डरता तो है लेकिन फिर भी वो नमाज पढ़ता जाता है और दोस्तो वो हाथ शैतान का था तब ही वहाँ लाइट चली जाती है और वहाँ रहायू भी नमाज पढ़ने आई थी जिसके बाद रहायू वहाँ नमाज पढ़ना शुरू करती है और उसके साथ ही एक शैतानी औरत की आवाज सुनाई पढ़ती है जो उसी के साथ-साथ नमाज पढ़ती जा रही थी रहायो को डर तो लगता है लेकिन फिर भी वो नमाज पढ़ती रहती है और अब जब लाइट जाती है तो रहायो के चारों तरफ शैतान कड़े थे जो साथ में नमाज पढ़ रहते हैं और एक ही पल बाद वो सब रहायो को गेर के बैठ जाते हैं ये देखके रहायू चिलाती है और वो वक्त में पीछे जाती है जहां हम उसके पिता सिमेदी को देखते हैं जो लोगों को ठीक किया करता था। लेकिन यहां हमें सिमेदी एक शैतानी रूप में दिखता है जिसके अंदर से एक साप निकलता है और वो वहाँ ठीक हुए आदमी के अंदर के साप को मार देता है जिसके बाद वो रहायू के पास जाता है रहायू उसे पकड़ने ही वाली होती है लेकिन सिमेदी उसे रोकता और वो सांप उस सांप की छड़ी में बदल जाता है जिसके बाद रहायू असल दुनिया में आकर वहां से भाग जाती है। ठीक करता है और रहायू पुसस्ट हो गई है ये बात वहां फैल जाती है तो कि वहां के लोग उस प्रेयर रूम में जाने के बाद पुसस्ट हो रहे थे या तो वहां पर जाने से डर रहे थे। और वो बच्चा एक पल बात कायब हो जाता है। अब रहायू नमास बढ़ने लगती है जब वहां उसे शैतान के पैर दिखते हैं जो वहीं खड़ा हुआ था और वो अल्ला से दुआ करती है। लेकिन तब ही सामने उसे शैतान कटा हुआ सर लेकर खड़ा नजर आता है। और हम देखते हैं कि रहायू शैतानों के पीछ लेटी थी और शैतान उसे हांट करते है। लेकिन रहायू जान बचा कर वहां से भागती है। इधर रीरी की माँ वहां के लोगों को लाकर रहायो की माँ के पास जवाब मांगती है कि रहायो ने रीरी पर हमला क्यों किया। साथ ही वो रहायो की माँ पर रीरी पर जादू टोना करने का इल्जाम लगाती है। तब ही वहां रहायू आ जाती है और वो रीरी से माफी मांगती है लेकिन रीरी की माँ कहती है कि रहायू शैतान की बच्ची है इसलिए उसके पिता का सर काट दिया गया क्योंकि वो काला जादू करता था ये सुनकर रहायू अपना गुसा रोक नहीं पाती और उसकी माँ उसे संभालती है लोगों की जाने के बाद उसकी माँ लोगों से ना लड़ने के लिए और रहायू को नॉर्मली बहेव करने के लिए कहती है और वो उस घर को पीचना चाहती थी लेकिन रहायू मानती है कि उसकी माँ ये सब सेंतोत के कहने पर कर रही है क्योंकि सेंतोत को सिमेदी की दौलत चाहिए जिसके बाद रहायू खुद के बच्पन की जलक देखती है जहां वो शैतान की कोड में लेडी थी और वो दूसरी दुनिया में यानि की जिंस की दुनिय दोस्तों वो शैटान रहायू के बचपन में उसे दिखा करते थे जिसे वो अपना दोस्त कहती थी ये सच सुरवो रहायू को बताता है वो ये भी बताता है कि रहायू कोई आम इनसान नहीं है और इसलिए उसके पिता और संदोत ने रहायू पर एकसौसिजम यानि की रुकिया पर्फॉर्म किया था जब वो छोटी बच्ची थी और वो शैतान उसका इंतजार कर रहे हैं और इसलिए वो उसका पीछा करते हुए प्रेयर रूम तक आ गए थे अगले दिन हम देखते हैं कि रहायू को काली उल्टी होती है जब उसे मार्केट में कई भूत नजर आते हैं तब ही हम देखते हैं कि एक औरत रीरी के मां से फूल ना खरीट कर रहायू की मां से फूल खरीटी क्योंकि उसने वहां के एक आदमी को अपने फाइदे के लिए एक इस्पिरिट को यूज करते वे देखा था। लोग कहते हैं कि अगर कुछ भी हुआ तो अब उसका जिम्मदार सुर्वो होगा और वो लोग वहां से चले जाते हैं। उसी रात रहायू फिर से पजिस्ट हो जाती है और वो सांप रीरी के माँ के पास जाकर उसी के हाथ से उसका गला गोट देता है और उसकी मौत हो जाती है। तर रहायू उस रूम में नमाज पढ़ती है। तभी उसकी माँ जिन्स की दुनिया में पहुंच जाती है जहां वो एक जिन को रहायू के अंदर जाता हुआ देखती है। इसलिए वो रहायू पर एकसौसिजम करना चाहता है। अब रहायू की माँ उस शौप हाउस को दो आदमियों को बेचने वाली थी जिससे रहायू खुश नहीं थी। तब उसकी माँ उसे बताती है कि उन्होंने कसम के दौरान उन शैतानों को देखा था और रहायू भी उ रहायू की आवाज से उसकी माँ को तकलीफ हो रही थी। यहां रहायू बताती है कि जिस रात उसके पिता को मारा गया था और जब लोग उन्हें गर से निकाल रहे थे तब रहायू ने संतोत को एक आदमी के साथ देखा था जिसके गाल पर घाओ था और रहायू ने अपन पर दिखता है जिसे वो पटक पटक के मारने की कोशिश करती है तब ही रहायू आकर उन्हें रुकती है लेकिन तब तक देर हो चुकी थी उस शैतान ने साप का भ्रह्म दिखा कर उसके बेटे को ही मरवा दिया था और अब वो उसकी मा को सिमेदी की जहलक दिखा कर उसे फ और उसकी वज़ा से कई लोगों की मौत हो गई थी लेकिन तब सेंतोथ ने उसकी मदद करी थी जिसके बाद सेंतोथ की पतनी उसे बताती है कि रहायू किसी ना किसी तरह उस प्रेयर रूम से जुड़ी है जहां से मेदी प्रैक्टिस किया करता था कोई उसे वहां बुलात और उसी वज़ा से वो जेन की दुड़ी हुई है लेकिन रहायू पर एक्सॉसिजम करने के लिए उसकी पर्मिशन की जरूरत होगी और अगले सीन में हम देखते हैं कि सेंतोथ की पतनी उसे उस प्रेयर वाले रूम में जाकर उस चीज़ को ढूनने के लिए कहती है जिससे रहायू उस जिन से जुड़ी हुई है और ढूनने पर सेंतोथ को वो चीज़ मिल जाती है अब रहायू का एक्सॉसिजम शुरू होता है लेकिन रहायू अपने अंदर के शैतान को निकालने की इजासत नहीं देती क्योंकि उसने वहाँ उस आदमी को बैठा हुआ देखा जिसके चहरे पर घाव था और रहायू के अंदर बदला लेने की चाहती है जिसके बाद हम देखते हैं कि रहायू के सामने वही साम की छड़ी रखी जाती है जिसे संतोथ ने सुरूए से ले लिया था और जिन रहायू पर कब सकर लेता है रहायू कहती है कि संतोथ उसके प सींटोथ की पत्नी आ कर अपने बेटे को होश मिलाती है लेकिन उसका बेटा इस पाप के लिए खुद को मार डालता है और हम देखते हैं कि संटोथ की पत्नी ने वो छड़ी दफना दी थी ताकि वो किसी के हात्ना लगे पवित्री छड़ी नहीं थी और बस यह Mowie यह यह ज दरूर देख सकते हैं तो आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें मैं मिलता हूँ आपको अपनी अगली वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाई